हेलो दोस्तों स्वागत है हमारे यूट्टीप चैनल पर आपका और आज हम आपको बताएंगे स्टेप अ कि आप किस तरह से स्लोट में वाइंडिंग करें मस्लिम के दौरा तो चलिए अब हम बताते हैं कि क्या क्या करना है इसमें वह चीज़ बताते हैं आपको तो यह देख दस से ग्यारा के एक रेंच ले लिए फिर हम चुटा ले लिए उसके बाद एक आठ अच्छे छे आठ का एक रेंच चाहिए होता है तो देख सब करेंगे दूस्तों यह हमने रखा एक कैची तो अब हम दूस्तों डाय लेंगे तो देख सब करेंगे आवा यह मेरा डाय है और जेस रमिसको कर सकते हैं जैसे हमको आयस बनाना है हम इसे बना सकते चलिक हम करते हैं तो अब आपने देख लिया कि क्या क्या समान इसमें चाहिए होता है अब हम आपको इसमें सेट करके दिखाते हैं कि किस तरीका से सेट किया जबता है तो सबसे पहले हम इसको इसमें डाल लें आप आप किया मैं डालने हैं अब यह किया मिसमें सब्सक्राइब आप अब हम यह यह दो पीवीची जो है इस तोनों में जाना चाहिए देखे दूस्तों दिखाते हैं अपको यह देखे यह तरीका से जाएगा अब हम आप साइट से दिखाते हैं आपको यह जो मेरा यह दोनों रड़ जो है यह रड़ हलका साइस को जो है देखिए हम साइश को लाच से यह देखिए इससे यह होगा कि आपका वायर जो है कटने का चंप बहुती कम होता है कि अब हम इसमें फले को लगाएंगे यह मेरा 35 नमर वायर है अब हम इसको लगाएंगे तो देख सकते हैं दोस्तों हमने रख दिया है अब अब हम स्लिविंग जो है सिलिविंग जो हम डाले हैं इसमें हम इसको वायर को डाले हैं तो पहले हम इस तरीका इसको मोर लेते हैं यह देखिए अब हम इसमें डालेंगे मेरतार आ गया बहार अब हम इसको इस तरीका से करके इस रट के बीच में लेंगे यह देखिए यह मेरा इधर हो गया अब हम आपको जिखाते हैं कि करना क्या है जैसे लूज टाइट अब हम दोस्तों सबसे पहले इसको लूज कर देखिए यह देखिए यह लूज हो गया है अब हम इसमें वायर डालेंगे तो यह देखिए आप इस तरीका से इसको कर लें यह हुआ अब हम इसको इस तरीका से टाइट कर देखिए जब आप टाइट कर लें तो सबसे पहले देखिए आप से कि यह चीज़ मेरा टाइट हुआ यह नहीं देखिए यह लूज है इसको भी टाइट कर लें हुआ को दिखिए कि अब मेरा एक कि यह ज्यादा टाइट हो गया तो फसको थासा और हमको लूज करना इसे अले के देख सकते हैं दोस्कों मेरा उगरम सीया अब हम आपको इसमें उंडिंग करके दिखाते हैं अब दोस्तों अब हम आते हैं वाइंडिंग पर सबसे पहले हम इस डाय को इसके अंदर डाल लेते हैं यह देखिए देख सकते हैं दूस्तों मेरा अंदर बहुत ही अच्छे तरीके से चला गया है अब हम इसको टाइट कर देंगा तो देख सकते हैं यह मेरा टाइट हो गया है अब हम इसमें वाइंडिंग करेंगे अच्छे से आपको चला के दिखाते हैं कैसी वाइंडिंग होता है चलिए दोस्तों अब हम चलाते हैं हम सीधा डालेंगे देख सकते हैं दोस्तों यह ओरा है यह मेरा टाइन है यह पूरा हो बचुका है अब हम इसको खोलेंगे देख सकते हैं दोस्तों बहुत ही अच्छा फेनिशिंग है कोईल का दोस्तों यह हम सारा वाइंडिंग आपको करके दिखाते हैं तब तक मेरे वीडियो पर आप बने रहे हैं क्या होता है यह देख सकते हैं दोस्तों इस तरह से देख सकते हैं स्क्वाइल को इस तरीका से इसमें डालें यह देखिए इस तरीका से फिर इसको दावना अब दुस्तों हम दूसरा बला दूसरा घर वाइंडिंग करेंगे अब जो हम वाइंडिंग करेंगे तो उसको उल्टा करेंगे यह सिदा था मेरा अब उल्टा करेंगे बिल्कुल उसी तरीका से मुकादना से जो आमापको बताई अब बनापको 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 तो देख सकते हैं यह दो गर मेरा बंग गया है अब हम इसमें पीबीची पेपर डालेंगे जो कि सॉट पेपर इसको आप बोलते हैं तो देख सकते हैं दोस्तों यह पेपर हमने डाल लिया है और हम आपको फूल वाइनिल करके दिखाते हैं तब तक मेरे चैनल को आप लाइक और सब्सक्राइब जरू कर लिजिए और बेल एकन बेटन जरू दोगाएं ताकि आपको नौटिफिक्ट जो करें जो करें दो हैं जो रख बोलते हैं